चीता जमीन पर रहने वाला सबसे तेज जानवर है जो मात्र तीन सेकेंड के अंदर अपनी रबतार में एक सो तीन किलोमेटर प्रति घंटे का इजाफा कर सकता है नमस्कार दोस्तू आज की इस वीडियो में जानेंगे चीते के बारे में लेकिन उससे पहले आप लोगों से मेरे एक रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही और भी मज़िदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और भी वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेशन मिलता रहे तो चलिए जानते हैं चीतों के बारे में चीते जो कि अपनी अध्भुत फूर्ती और रफ्तार के लिए पहचानी जाते हैं जानकारों के मताबिक सिर्फ अफरिका के जंगलों को छोड़ कर सारी दुनिया से चीते बिलुप्त हो चुके हैं साल 1947 में चीतों को भारत में आखरी बार देखा गया था जिसके बाद भारत सरकार ने साल 1952 में चीतों को विलुप्त घोशित कर दिया था हाली में आभिविया से आठविदेशी चीते भारत लाई गये थे इन सभी चीतों को मद्धि प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में रखा गया जिन में पांच मादा चीते और तीन नर चीते थे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने अपने जन्म दिन के मौके पर 17 सितंबर 2022 को इन चीतों को कुनो नेशनल पार्क में छोड़ा था चीते जमीन पर रहने वाले सबसे तेज जानवर हैं जो एक छोटी सी चलांग में 120 किलोमेटर प्रती घंटे तक की रफ्तार प्राप्त कर लेते हैं और मातर तीन सिकेंड के अंदर ये अपनी रफ्तार में 103 किलोमेटर प्रती घंटे का इजाफा कर लेते हैं जो की बहुत ही हैरानी की बात है जब चीते अपनी उच्चतमी स्पीट से दोड़ रहे होते हैं तो वो अपनी एक छलांग में 6-7 मिटर यानि की 21 स्पीट की दूरी तै कर रहे होते हैं चीते सिर्फ एक मिनट के अंदर ही अपना शिकार कर लेते हैं अगर चीते अपना शिकार पहले हमने में नहीं कर पाते तो फिर वो अपने शिकार का पीछा नहीं करते मादा चीते अकेले रहना पसंद करती हैं जबकि नर्चीते छोटे छोटे समों में रहना पसंद करते हैं सिर्व संबोग के समय ही मादा और नर्चिते एक साथ रहते हैं मादा चीतों का गर्व का लगबग तीन महिनी यानि की 90 दिनों का होता है जिसके बाद ही 3 से 5 शावकों को जन्म देती है मादा चीते अपने शावकों को अकेले ही पालती है अफ्रिका में 90 की दर्शक में हुए एक शोज से पता चला था कि चीतों के 95 फीजदी बच्चे वयस्क होने से पहने ही मर जाते है यानि चीते की 100 बच्चों में से 5 ही वयस्क होने तक जिन्दा रहते है यह इस जानवर के विलुप्त होने की बड़ी वज़ा है बात करें इनके शरीर के आकार की एक वयस्क चीते का वज़न 36-65 किलोग्राम तक होता है इनके पूरे शरीर की लंबाई 115-135 सेंटिमीटर तक होती है जबकि पूच की ओसत लंबाई 84 सेंटिमीटर मापी गई है जबकि नर्चीते मादा चीते से आकार में थोड़े बड़े होते हैं और इनका सिर भी थोड़ा सा बड़ा होता है बात करें चीतों के जीवन काल की तो चीतों की ओसत उमर लगबग 13-18 साल तक की होती है